हमारे गुरु दादा भगवान, गीता भगवान, अम्मा जी को नमन है, साष्टांग प्रणाम है। चलिए हम थोड़ा सा शुरू कर, करते टाइम थोड़ा गहरी सांस ले लेंगे। ये नहीं कहेंगे चार साँसें, थोड़ी देर ले लीजिए फिर शुरू करते हैं। तो खींचिए, हल्का सा कहीं छोड़िए, एकदम संकल्प विकल्प रहित हो जाइए, स्वयं में आ जाइए, अपनी आँखों में आ जाइए, शांत सम, कुछ नहीं सोचना है, कुछ नहीं करना है, बस स्वयं में, सेल्फ में, अवेयरनेस में जागे हुए सावधान, इस पल में, in the moment, in the now, इस समय में जाग जाएँ, पूरे जागे हुए। आप कहेंगे हम तो जागे हैं तभी तो यहाँ बैठे हैं मोबाइल के आगे या लैपटॉप के आगे ये मीट देख रहे हैं। जागे हुए तो होते हैं, लेकिन मन से मिला हुआ आदमी क्या जागा हुआ है? ख्वाब की दुनिया में, डे ड्रीमिंग, दिवा स्वप्न, एक ऐसा स्वप्न जो स्वप्न के बाद स्वप्न, थॉट के बाद थॉट, थॉट परेड चलती रहती है। उससे हट करके हम गहरी सांस लेंगे और इस पल में जाग कर रहेंगे, बिल्कुल स्वयं में जागे हुए। दो सेकेंड, पाँच सेकेंड, दस सेकेंड, बीस सेकेंड, जितना आप रुक सकते हैं सेल्फ में। कोई कोई एक मिनट भी रोक सकते हैं, जैसा जो कर सकते हैं आराम से, बिल्कुल ज़बरदस्ती नहीं करनी होती इसमें। सांसों के साथ खिलवाड़ नहीं करते हैं कभी भी। सहज भाव से आपसे जो हो जाए, जो कहा जा रहा है, सहज भाव से आपसे जो हो जाए, इसलिए बार बार कहते हैं दो सेकेंड, पाँच सेकेंड, दस सेकेंड, बीस सेकेंड, उस हिसाब से आप जितनी रोक सकते हैं रोक करके जाग कर बैठिए। अगर फिर मन से मिल गए तो कोई लाभ नहीं, सांस लीजिए, गहरी लंबी सांस लीजिए।
गुरु भगवान के शुक्राने हैं। बिन सत्संग विवेक न होई, हरि कृपा बिन सुलभ न सोई। बिना सत्संग के विवेक जागृत नहीं होता। ये विवेक क्या चीज़ है? अभी हम हमारे सामने विवेक चूड़ामणि ग्रंथ है। विवेक चूड़ामणि आदिगुरु शंकराचार्य जी द्वारा रचित है। आदिगुरु शंकराचार्य जी संन्यास के धर्म के संस्थापक थे। संन्यास तो अनादिकाल से है, लेकिन बीच में ये लुप्त सा हो गया था। जो विरक्त भी होते थे वो कैसे भी वेश में होते थे। तो एक साधना प्रणाली बनाने के लिए, एक साधना पद्धति बनाने के लिए कि मैं साधक हूँ, ये डिक्लेयर करने के लिए दुनिया के आगे कि आप मेरे पर निगाह करो, निगाह रखो, आप मेरे वॉचमैन बन जाओ, मेरे पहरेदार बन जाओ कि मैं कोई गलत काम न कर सकूँ, ऐसा काम न कर सकूँ जो भगवान से विरुद्ध हो, यानी जो भगवान के रास्ते पर ले जाता है वही काम मैं करूँ। ध्यान करूँ, पढ़ूँ लिखूँ, नाम जप करूँ, भगवान की आराधना करूँ, भिक्षा का अन्न खाऊं। बस भिक्षा का अन्न कितना? मधुकरी भिक्षा उसमें श्रेष्ठ है सबसे। भिक्षा अनेक प्रकार की होती है, मधुकरी श्रेष्ठ होती है। मांगने गए, पांच घरों के आगे केवल इशारा मात्र किया कि भूखे हैं कुछ मिल जाए, उन्होंने जो दे दिया बस। पांच घर मांगकर वापस अपने जहाँ भी रहने का शरीर जहाँ रहा हुआ है, झोंपड़ी है, आश्रम है, कमरा है, अलग से विरक्त, विरक्त दुनिया से अलग। दुनिया से अलग तो कुछ भी नहीं है, सब कुछ दुनिया के अंदर है। कहने का भाव ये होता है कि वो जो दुनियादारी है, दुनियादारी वहाँ से अलग, अकेले में कहीं कुटिया बनाकर, कुटिया में झोंपड़ी हो, कोई कमरा हो, कोई आश्रम में कमरा ले रखा हो, कोई वानप्रस्थ आश्रम हो, कोई संन्यास आश्रम हो, परमार्थ का कोई भी आश्रम हो। ऋषिकेश में स्वर्ग आश्रम है, वहाँ बहुत सारे कमरे बने हुए हैं। तो विरक्त लोग, विरक्त वही संसार से जिसका मन हट गया है वो विरक्त।
वहाँ पर जाकर रहते हैं और अपना अभ्यास करते हैं। अभ्यास आराधना करते हैं, पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, भक्ति करते हैं, ज्ञान का चिंतन करते हैं, मनन करते हैं, वैराग्य लेते हैं संसार से, मन को हटाते हैं पूरा, परमात्मा में स्थिर करते हैं, ध्यान लगाते हैं, ये सब विरक्त हैं। अब साधक एक टर्म ऐसा है जिसमें हम भी आ सकते हैं। हम आप सब जो साधना करे, भगवान की तरफ चले, वो साधक। जो संसार की तरफ चले वो संसारी व्यक्ति। अच्छा बुरा कुछ नहीं होता, सब अपने अपने भाव से, अपने अपने स्वभाव संस्कार से चलते हैं। हम किसी को कहें ये अच्छा है बुरा है, ये हमको कोई पावर नहीं दी हुई है, कोई हम, हम कोई जज नहीं है, हम कोई भगवान के वो नहीं है नुमाइंदे उस तरह के कि तुम जज करो ये अच्छे लोग ये बुरे लोग। नहीं, हमारा ये सब काम नहीं है। हम साधक लोगों का काम होता है मन को भगवान में लगाना, साधना करना। साधना में नाम जप, स्वाध्याय, मनन, चिंतन, श्रवण, निधिध्यासन, लगातार लंबे अरसे तक बुद्धि को ज्ञान में स्थिर करे। मुमुक्षता, मोक्ष की इच्छा और कुछ बातें जो आदि गुरु शंकराचार्य जी ने कही हैं वो हम पढ़ते हैं। चलिए, पहला प्रश्न किया गया, तुम सत्संग के लिए आए हो, ठीक है, सब वेलकम है सत्संग में, सब, सब का मतलब सब, हंड्रेड परसेंट दुनिया के लोग वेलकम हैं सत्संग में। लेकिन गीता में भगवान ने एक बात कही, हजारों लोगों में, ऐसे लोगों में जो सत्संग में आते हों नहीं आते हों, दुनिया भर में जो भरे पड़े हैं लोग, उन लोगों में हजारों में कोई एक मेरी तरफ बढ़ता है, अर्थात कोई एक साधक निकलता है। सत्संग में मान लीजिए 500 लोग बैठे हुए हैं, तो उनमें साधक कितने हैं? थोड़े होते हैं, थोड़े। जो हजारों में भगवान ने कहा है वो हजारों दुनिया वालों में, दुनिया के लोगों में, हजारों में कोई एक मेरी तरफ बढ़ता है।
सत्संग में आने वालों में कुछ लोग कुछ लोग साधक होते हैं, अच्छे साधक होते हैं। कुछ लोग साधारण साधक होते हैं थोड़ा थोड़ा मन लगता है भगवान में, बाकी ठीक है, दुनिया है, काम तो करना है, हम नहीं करेंगे तो कैसे होगा। धारणाएँ उनकी खिचड़ी पकी हुई होती है, मिक्स्ड होती हैं उस तरह से, तो साधारण है वो। फिर कुछ होते हैं, आते हैं, बैठते हैं, सुनते हैं, इधर उधर देखते हैं, अपना चले जाते हैं, वो कुछ पल्ले नहीं पड़ता उनके। कैसा था सत्संग? हाँ अच्छा था। क्या सुना? हाँ अच्छा था। नहीं सुना क्या, पॉइंट तो बताओ। हाँ पॉइंट याद नहीं है, मतलब धारण कुछ नहीं किया। ध्यान धारणा कहते ना, तो ध्यान भी नहीं लगा कोई विशेष सत्संग में, बस हाँ बैठे अच्छा लगा, वातावरण बड़ा अच्छा था, बड़ी शांति थी, पीस ऑफ माइंड, मन को शांति लगी, अच्छा लगा, अच्छा लगा बस। पर धारणा नहीं बन पाई कि मेरे को भगवान की तरफ चलना है। तो अनेक लोग सत्संग में आते हैं, उनमें कुछ लोग भगवान की तरफ बढ़ते हैं। अब आगे ये आदिगुरु शंकराचार्य जी कहते हैं कि वो जो बढ़ने वाले लोग हैं उनसे उन्होंने कहा कि तुम दया के सागर गुरुदेव की शरण में जाकर आत्म तत्व का विचार करो। गुरुदेव दया के सागर हैं, वो कभी नहीं देखते तुम कैसे हो, अच्छे हो, बुरे हो, मंदे हो, कितना आता है कितना नहीं आता, कितने पैसे वाले हो, कितने पढ़े लिखे हो, उन्हें किसी बात से कोई मतलब नहीं। उनका तो हमसे प्रेम होता है, दया का भाव होता है, करुणा होती है कि ये लोग दुखी हैं संसार में, काश ये भगवान की तरफ चल पड़ें तो ये सुखी हो जाएं। उन गुरुदेव की शरण में जाकर उनसे ज्ञान ग्रहण करना चाहिए कि मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया, मेरा क्या उद्देश्य है, मेरा क्या लक्ष्य है, मुझे कहाँ जाना है, मुझे क्या करना है, वास्तव में मेरी, मेरा रास्ता कैसा होना चाहिए भगवान की तरफ चलने के लिए, मुझे किस तरह से चलना चाहिए, ये उनके अंदर जिज्ञासा रहती है। उनको जिज्ञासु कहते हैं, साधक कहते हैं। बल्कि ऐसा कहेंगे पहले वो जिज्ञासु होते हैं, फिर वो साधक हो जाते हैं। अर्थात पहले जिज्ञासा होती है, मैं कौन हूँ, क्या है ये दुनिया, क्या है भगवान, क्या है, मैं कौन हूँ, ये सब अंदर में जिज्ञासाएं, प्रश्न रहते हैं।
प्रश्नों के समाधान के लिए गुरु के समक्ष जाते हैं कि गुरुजी मुझे समझ में नहीं आता मैं कौन हूँ, मेरा क्या लक्ष्य है, मुझे कहाँ जाना है, मेरी क्या मंजिल है। मैंने सुना है आपके भजन में किशोर तेरी मंजिल किशोर जा रहा है। सपनों की नींद में ही ये रात ढल न जाए, पल भर का क्या भरोसा कल आए या न आए। आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। आए तो थे हरि भजन के लिए और दुनिया के चक्कर में पड़ गए, रोई बीनने लग गए। रोई बीनने से क्या होगा, कितने रुपए कमा लोगे? एक कोई हमारे जो सेवा करते हैं, बहुत सारे तो अननोन लोग हैं, कुछ तो फोटो डाल देते हैं सब निष्काम ग्रुप पर, पर बहुत सारे जो सेवा कर रहे हैं वो अननोन हैं, आपने देखे नहीं, आप उनको जानते नहीं, उनका नाम नहीं जानते। तो उनमें से एक ने कहा कि मैं एक अनाज की मंडी में चला गया, कुछ काम से मैं गया हुआ था उस शहर में, पास के ही अपने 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 शहर के बराबर वाले शहर में काम से गया था मोटरसाइकिल पर। तो वहाँ मुझे अनाज की मंडी में कुछ काम था, मैं वहाँ गया तो देखा एक थोड़ी सी बुज़ुर्ग महिला झाड़ू लगा रही थी। तो मैंने कहा माता जी आप झाड़ू कैसे लगा रही हो? बोली ये जो दाने गिर जाते ना गेहूँ के या और अनाज के, तो मैं इनको बटोर लेती हूँ। तो मैंने पूछा माता जी आप दिन भर में कितना बटोर लो, बट, बटोर लेती होगी? तो बोलती हैं सौ रुपये का, डेढ़ सौ रुपये का। और इससे क्या होगा? बोले, इससे घर चल जाता है, रोटी बनती है हमारी, उसको जाकर मैं चक्की भी पीस लेती हूँ और रोटी बन जाती है। हम लोग तीन लोग हैं घर में, ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं, थोड़ा थोड़ा खाते हैं, हो जाता है। तो दुनिया कैसी है, ये सब क्या है? किसी के पास मोतियों का ढेर है, किसी को अपने अपनी रोटी के लिए झाड़ू लगानी पड़ती है, अनाज बीन कर तब उसको पीस कर खाते हैं वो लोग। ये क्या दुनिया है, क्या संसार है, इसमें सच क्या है, क्या मिलेगा, क्या चाहिए, कहाँ जाना है? बहुत सारे प्रश्न हैं जो जिज्ञासु के अंदर होते हैं। तो ये जो पहला चैप्टर है इनका अधिकारी निरूपण है कि तुम सत्संग में तो आए हो, क्या तुम अधिकारी हो, क्या तुम्हारे अंदर जिज्ञासा है, क्या प्रश्न है, अपने उद्धार की चिंता है, क्या तुम अपना उद्धार चाहते हो, या दुनिया में ऐसे ही आए और ऐसे ही चले गए, मर कर के चले गए, खाली हाथ आए थे खाली हाथ चले गए, काम खत्म, कुछ नहीं, कोई साथ जाता नहीं, कोई साथ आता नहीं। बच्चों के लिए, बच्चों के लिए करता हूँ करता हूँ, नहीं ठीक है, बात बुरी नहीं है, पर बच्चों के लिए करता हूँ लैंग्वेज डिफेक्टिव है। मरने के बाद कौन किसका बच्चा, गए दूसरे घर में जन्म ले लिया, वहाँ खुद बच्चा बन गए, बड़े हुए, शादी हुई, बच्चे हुए, अब वहाँ फिर बच्चे हो गए। अगर 500 जन्म हो चुके हैं तो 500 जन्मों के कितने बच्चे, हजार से ज़्यादा बच्चे। कौन से बच्चे मेरे, अब कौन से बच्चे सामने हैं, कौन से तुम्हारे, कौन से हमारे, कौन से किसके, किसके बच्चे किसके।
आए बैठे खाए पिए खिसके, मतलब कि यार किसके। कहावत है एक, तो कहती है कि तुम लोगों को वेलकम करते हो, आते हैं बैठते हैं खाते पीते खिसक जाते हैं, तुम ऐसे ही रह जाते हो खाली के खाली। तो कुछ भजन करो, कुछ सत्संग करो। भगवान का नाम लेना ही सत्संग करना है। भगवान से जुड़ना सत्संग, सत्य, सत्य परमात्मा, परमात्मा का संग करना ही सत्संग करना है। हम बैठे सत्संग में लेकिन हमने भगवान का संग नहीं किया तो सत्संग नहीं हो पाया। फिर सत्संग करना है हमको, सत्य का संग करना है हमको, भगवान का संग करना है। भगवान में मन लगा तो जीवन सफल हो गया, भगवान में मन नहीं लगा तो जीवन बेकार हो गया। जरा सी कहानी है, एक हमारा ध्यान इधर, एक हमारा ध्यान इधर। भगवान की तरफ है तो जीवन बढ़िया हो गया, पार हो गए, मुक्ति की तरफ चले गए। और इधर लग गया संसार में तो जीवन वेस्ट हो गया। ऐसा नहीं है संसार में, संसार में आए हैं, शरीर आया है, सेवा करनी है, संसार मिला है, सेवा कर दो। इस समय जो हम विचार कर रहे हैं ना, देखिए अलग-अलग टॉपिक होता है। इस समय का जो टॉपिक है वो है सत्संग में आकर के क्या किया, क्या हमने उद्धार की चिंता की, परवाह की, ध्यान दिया, क्या हम जिज्ञासु हैं, हमारे अंदर जिज्ञासा है, प्रश्न है, भगवान कैसे मिले, ज्ञान कैसे हो, मुक्ति कैसे हो, वैराग्य कैसे हो। ये ग्रंथ किस लिए होते हैं? विवेक चूड़ामणि ये ग्रंथ है, किस लिए है? ये हमारे अंदर में जिज्ञासा जागृत करता है। तुम संसार में आए, क्या कर रहे हो? काम करने की मना नहीं, सेवा की मना नहीं, कर्मयोग की मना नहीं, किसी बात की मना नहीं, पर क्या यही सब करते हुए चले जाओगे? खत्म, खत्म कहानी। एक था राजा, एक थी रानी, दोनों मर गए, खत्म कहानी। ये, ये कहानी है हमारे जीवन की। राजा तो सब हैं, आप घर के हैं ना, रानी आप सब बैठी हैं, राजा भी बैठे हैं, रानी भी बैठी हैं, बच्चे उनके राजकुमार राजकुमारी भी बैठे हैं। एक था राजा, एक थी रानी, दोनों मर गए, खत्म कहानी, बस छुट्टी। जयराम जी की राधे राधे, चलें। करना था सो ना कियो, पर्यो लोभ के फंद, अब पछताए क्या होत है जब चिड़िया चुग गई खेत, ऐसे करके है ना।
आए थे हरि भजन को, ओटन लगे कपास। अभी क्या बोला वो? करना था सो ना कियो, परो लोभ के फंद, नानक समय रम गयो, अब क्यों रोवत अंध। गुरु नानक देव जी कहते हैं, तुम आए थे संसार में, जो करना था वो तो किया नहीं, लोभ मोह के चक्कर में पड़ गए, पैसा पैसा, मेरा बच्चा मेरा बच्चा, मर कर के चले गए, काम खत्म, कुछ नहीं, कोई पैसा नहीं, कोई बच्चा नहीं, सब यहीं का यहीं रह जाएगा, साथ तुम्हारे कुछ नहीं जाएगा। समय रम गयो, सम, समय बीत गया, पूरे जीवन बीत गया, अब क्यों रोवत अंध, अब अंधे की तरह क्यों रो रहे हो? जब, जब दिख रहा था तब तो देख नहीं रहे थे तुम कि ये संसार नहीं में जा रहा है, रोज बीत रहा है। देखिए सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूँ ही तमाम होती है, तेरी आयु यूँ ही बीती जाए जी, सतगुरु की शरण आओ जी। गुरु हमको रास्ता दिखाते हैं, मंजिल हमारी भगवान है। ये संसार एक रास्ता है, इसके द्वारा हमको भगवान तक जाना है। सब काम करो, नित्य नैमित्तिक कर्म करो, रोज के काम करो, करो, सब करो, करने की कोई मनाही नहीं है, लेकिन मन को तो भगवान में लगाते चलो, सत्संग तो करो, सत्य परमात्मा का संग तो करो। जो करना था सो ना कियो, जो करना जिसके लिए आए थे संसार में, this life is a preparation for going back to God. ये जीवन एक, एक प्रयोगशाला है, या कहिए एक ऐसी जगह है जहां हम मन को भगवान में लगाते हैं वापस जाकर भगवान से मिलकर एक होने के लिए। तो यहाँ हम प्रयोगशाला में जैसे प्रयोग करते हैं, यहाँ हम तरह तरह के प्रयोग करके जानते हैं संसार क्या है, मैं कौन हूँ, गुरु के पास जाते हैं, सब समझते हैं और वापस भगवान के पास चलने की तैयारी शुरू कर देते हैं। This life is a preparation, एक तैयारी है भगवान के पास वापस जाने की। तो गुरु के पास जाकर प्रश्न करे। भगवान ने भी गीता में कहा है कि किन्हीं निष्कामी निस्वार्थी गुरु के पास जा कर के अपने उद्धार का प्रश्न करे, विनम्रता से हा-, हाथ जोड़कर प्रणाम करके उनसे प्रश्न करे और उत्तर सुनकर उस पर अपना जीवन बनाए, अपने जीवन को सफल करे। अब जो जिज्ञासु है उसके लिए कहा कि वो बुद्धिमान हो। बुद्धिमान मतलब बुद्धि के द्वारा गुरु के वाक्यों को कैच कर सके।
हम ग्रंथ में से शब्द तो पढ़ रहे हैं पर कैच नहीं हो रहे, तो फिर कोई फ़ायदा नहीं। फ़ायदा नहीं मतलब कि उसका लाभ नहीं मिल पाएगा। क्या लिखा है वो समझ होनी चाहिए हमको, तो इसको बुद्धिमान कहते हैं। बुद्धि के द्वारा बातों को समझ सके, जो गुरु कह रहे हैं उनकी बात को कैच कर सके, उसको बुद्धिमान कहेंगे। साधक बुद्धिमान साधक है। विद्वान हो, पढ़ा लिखा हो, कुछ पढ़ के आया हो और गुरु के कहे अनुसार शास्त्रों को पढ़े, अध्ययन करे, तर्क वितर्क में कुशल हो, गुरु जी से ज्ञान के प्रश्न पूछे। देखिए, आप सत्संग करने कहीं गए, आप बैठे वहाँ, आपने पूछा, सत्संग थोड़ा हुआ, आधा घंटा हुआ, बीच में आपने पूछा किसी का कोई प्रश्न हो तो बताइए। एक ने कहा कि मेरा मन जो है, आपके अंदर ये भाव जगा कि अच्छा ही कहना चाह रहे हैं, मेरा मन थोड़ा इधर उधर जाता है, मैं चाहता हूँ सत्संग में लगे। आपके अंदर ये भाव आया। उन्होंने कहा देखिए मेरा मन जो है वो आ, ये शेयर मार्केट में बहुत जाता है, तो आप कोई ऐसी युक्ति बताइए, ध्यान का कोई ऐसा तरीका बताइए कि मेरा मन ऐसा एकाग्र हो जाए कि जब मैं शेयर मार्केट की डेटाज को स्टडी करूं तो मुझे एकदम क्लिक हो जाए कि ये वाला शेयर लेना चाहिए। आपको कैसा लगेगा? आपको यहीं की बात बताऊं, संडे में एक एक सज्जन आए, सत्संग हुआ, पूरा सत्संग सुन करके बाहर राधे राधे हो रही थी, तो पास आके कहते हैं कि हमारे घर के पास में फुटपाथ पर कुछ लोग सोए रहते हैं, क्या मैं उनको रात को खाना खिला सकता हूँ? मैंने कहा हे भगवान, ये सत्संग में आए हैं, सत्संग सुना है, ये क्या बात कह रहे हैं? अरे भाई खिलाओ, मेरे से क्या पूछ रहे हो? आपको खिलाना है तो जिसको मर्जी खिलाओ, आप जितने सड़क पर सो रहे हैं सबको खिलाओ, मैं मना थोड़ी कर दूंगा, आपका जैसा मन है वैसा करो। ये प्रश्न मेरे से पूछने लायक है क्या? आपने एक घंटा सत्संग सुना है, आप अपने उद्धार की बात पूछते कि आज जो सत्संग में एक बात चली कि साधक बुद्धिमान होना चाहिए, तो बुद्धिमान तो मैं बहुत हूँ लेकिन मन मेरा भगवान में नहीं लगता, तो मैं उन्हें समझाता कि बुद्धिमान कैसा। बुद्धिमान उसको कहते हैं जिसको समझ में आए गुरु की बात, जो तत्व की बात बताई जाए, किस प्रकार भगवत प्राप्ति होती है, उन बातों को कैच कर सके। जैसे उदाहरण, विवेक क्या है, मैं बताऊं विवेक क्या है, और वो साधक कैच कर ले, हाँ जी ये आपने आज आपने ये बताया था, ये हो गया बुद्धिमान।
अर्थात जो ज्ञान की बातें चल रही हैं उनको हम कैच कर पाएँ। मैं गुरु के पास गया, गुरु की बातें सुनी, सत्संग सुना, प्रश्न किए, उत्तर मिले, समाधान हुआ, शंकाओं का समाधान हुआ, तो मैं आगे बढ़ा। ये प्रोसेस है। बच्चा क्लास में गया, टीचर से बात की, टीचर से प्रश्न उत्तर किए, सब्जेक्ट पढ़ा और प्रश्न किए, फिर सब्जेक्ट पढ़ा और प्रश्न किए, सब्जेक्ट क्लियर हुआ, एग्जाम में अच्छे नंबर आए। ये प्रोसेस है। बुद्धिमान हो, विद्वान हो, तर्क वितर्क में कुशल हो, गुरुजी से प्रश्न कर सके, उत्तर को समझ सके, गुरुजी जो कहें उसमें प्रश्न में प्रश्न बनाए, बता, पूछे, यहाँ एक और प्रश्न उठता है जी, यहाँ एक और प्रश्न उठता है जी, तो गुरु शंका समाधान करेंगे। ऐसे लक्षणों वाला पुरुष ही आत्मविद्या का अधिकारी होता है। सत्संग में आकर के हम सत्संग के अधिकारी हैं या नहीं कह रहे हैं, तुम सत्संग की बातों को समझ पाते हो, समझ पाते हो तो तुम अधिकारी हो। अधिकारी मतलब तुम उस लायक हो कि तुम सत्संग में बैठो और अपना उद्धार करो। वरना मना किसी को नहीं है, सब लोग सत्संग में आ सकते हैं, सब लोग सुन सकते हैं। कोई कहेंगे हम तो अधिकारी नहीं हैं, हमारी तो इतनी समझ आती नहीं सत्संग की बातें। कोई नहीं, आप सुनते रहो, एक दिन आएगा आपको समझ आने लगेंगी, आप अधिकारी बन जाओगे। अधिकारी लायक, लायक व्यक्ति जो सद असद विवेकी, सत्य क्या है असत्य क्या है इसका विवेक हो उसके पास। वैराग्यवान, इस संसार मेरा नहीं है भगवान का है, ये वैराग्य है। इस संसार में मेरा कुछ नहीं है, सब कुछ भगवान का है, ये वैराग्य है। शम दमादि षट संपत्ति युक्त और मुमुक्षु हो, उसी, उसी में ब्रह्म जिज्ञासा की योग्यता मानी गई है। षट संपत्ति, छह संपत्तियां होती हैं, अभी बताएंगे। इनसे युक्त हो और उसमें मोक्ष की इच्छा हो, इस संसार से मुझे जब मेरा शरीर छूटे एक दिन तो मैं मुक्त होकर भगवान से मिलकर एक हो जाऊं, नंबर वन। नंबर टू, इस संसार में रहते रहते भी मैं मुक्ति का अनुभव कर सकूं, क्योंकि मरने के बाद मुक्ति किसने देखी है। तो इस संसार में रहते रहते भी मुक्ति का अनुभव कर सकूं, मुमुक्षु। मुक्ति का अनुभव दुखों से छूटा हुआ जो व्यक्ति है उसको मुमुक्षु कहते हैं, उसको मुक्त पुरुष कहते हैं। आत्मज्ञान में, ब्रह्म ज्ञान में जो स्थित है उसको मुक्त पुरुष कहते हैं।
अब साधन चतुष्ट क्या है? चार साधनों के द्वारा जो व्यक्ति आया है वो मुमुक्षु बनता है, साधक बनता है। पहला साधन नित्य अनित्य वस्तु विवेक गिना जाता है, अर्थात उसका विवेक जागृत हो, अर्थात उसके अंदर जिज्ञासा हो कि क्या सच है, ये संसार मुझे दिखता है, सच दिखता है बिल्कुल, पर मिलता कुछ नहीं, हाथ कुछ नहीं आता, हाथ हर समय हमारे खाली रहते हैं। सामान है तो घर में है, पैसा है तो अलमारी में है, पर्स में है, पैंट की जेब में है, हाथ में तो पैसा लेके नहीं घूमता कोई। बच्चे हैं तो बाहर हैं, पढ़ लिख रहे हैं, कमरे में हैं, दूसरे कमरे में हैं, खा रहे हैं तो सामने बैठे हैं, साथ तो चिपक के कोई बैठता नहीं। और चिपका भी लो थोड़ी देर को साथ तो कितनी देर साथ बैठकर खाओगे? चलो खा रहे हो, रह रहे हो, बात कर रहे हो, साथ बैठे हो, कितनी देर, फिर अलग होना पड़ता है। उसको अपने काम पे जाना है, उसको अपने काम पे जाना है। माँ को भोजन बनाना है, बच्चे को बैठ के पढ़ना है या खेलना है। तो हर समय साथ नहीं रह सकते हम। संसार छूटने वाला है। इसी प्रकार उसको जिज्ञासु को प्रश्न उठता है, ये संसार क्या है? मुझे बड़ा प्रिय लगता है, पर हाथ मेरे कुछ नहीं आता, मैं चिपक के नहीं रह सकता हर समय, पैसा हर समय मुट्ठी में लेके नहीं रह सकता। पैसा मुझे बहुत प्रिय है पर हर समय मुट्ठी में लेकर नहीं रह सकता। तो प्रश्न उठता है फिर आखिर क्या सच है? हर समय तो भगवान रहते हैं पास में, साथ में। चिपकने की बात छोड़ दो, अंदर बाहर, भीतर बाहर, ओत प्रोत सर्वत्र भगवान है। तो नित्यानित्य वस्तु विवेक पहला जो साधन है। नित्य अनित्य, रहने वाला क्या है, नहीं रहने वाला क्या है, फना और बका। कुरान में ये दो शब्दों का प्रयोग किया है इसी बात के लिए, नित्य अनित्य वस्तु। फना क्या है, बका क्या है। फना जो फना हो जाने वाला, ख़त्म हो जाने वाला, नष्ट हो जा, हो जाने वाला, डिस्ट्रॉय हो जाने वाला, वो ये संसार है। प्रलय और इसकी किस, इसका उदय ये अनवरत चल रहा है, लगातार चल रहा है। नित्य अनित्य वस्तु विवेक। दूसरा, लौकिक एवं पारलौकिक सुख भोग में वैराग्य होना। साधक का एक तो विवेक जागृत हो, सत्य क्या है असत क्या है इसका विवेक जागृत हो। सत्य क्या है भगवान, असत्य क्या है ये संसार। अर्थात एक दिन नहीं, देखिए असत्य किसको कहते हैं, जो तीनों कालों में एक सा न रहे।
पहले भी था, आज भी है और आगे भी रहेगा, हमेशा। तो हमेशा तो कोई चीज़ रहती नहीं। आप एक घड़ा लाते हैं, उदाहरण है, स्टील का बर्तन ले आते, चलो बचपन में कोई स्टील का बर्तन था, वो बाद में फिर टेढ़ा मेढ़ा पड़ गया, गड्ढे पड़ गए, टूट गया, फूट गया, फेंक दिया। कोई आपको घर में कितनी चीज़ें बचपन से याद होंगी, मिली छूट गई, मिली छूट गई, मिली छूट गई। इस पर विचार करना, क्या रहने वाला है क्या नहीं रहने वाला है, इसको नित्यानित्य वस्तु विवेक कहते हैं। हमारा शरीर बचपन में कैसा था, फिर जवानी में, फिर बुढ़ापे में, प्रौढ़ावस्था, फिर बुढ़ापा, सब अवस्थाएँ आप देख रहे हैं। जो लोग बुजुर्ग हैं उनसे पूछिए, आप बचपन में क्या ऐसे ही दिखते थे जैसे अभी दिखते? अरे नहीं, मैं तो यंग एज में ऐसा था, बॉडी बिल्डर, हाँ एकदम। मेरी फ़ोटो देखना कभी, एल्बम में दिखाऊंगा, अभी यहाँ नहीं है मेरे पास, पर मेरे घर में है, अलमारी में रखी है एल्बम, दिखाऊंगा, देखना यार क्या है मेरा, मेरे पोज देखना मैं बनाता था तरह तरह के। कुछ नहीं रहने वाला है। कोई बॉडी बॉडी बिल्डर है, कोई पैसे वाला है, कोई हैंडसम है, कोई बड़ा सुंदर है, आज यंग है। कुछ लोगों की शादी होती है तो वो सातवें आसमान पे होते हैं जब शादी हो रही होती है, पता नहीं हम हमेशा ऐसे ही रहेंगे क्या। पर जिनकी पच्चीसवीं वर्षगांठ हो गई उनसे पूछिए, पच्चीस साल बीत गए शादी को, ऐसा लगता है कल ही तो हुई थी। अच्छा, जिनके पचास साल हो गए, फिफ्टियथ वेडिंग एनिवर्सरी है, उनसे पूछिए कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। जैसे आप उस दिन थे शादी वाले दिन वैसे ही, हाँ बिल्कुल वैसे ही लग रहा है, लग रहा है, लेकिन हो वैसे ही नहीं हुआ। बाल सफ़ेद हो गए, बहुत उड़ गए बाल, तब तो घने बाल हुआ करते थे, तब तो काले होते थे, तब तो बड़ा अच्छा लगता था मैं, ये भी बड़ी अच्छी लगती थी, अब तो बुढ़िया सी लगने लगी है, ये झुर्रियाँ आ गई इसके, देखिए यहाँ दाने वाने हो गए, ये हो गया, हो गया ऐसे। अब तो, अब तो ठीक है यार, शादी का ये है वो है ये वो, भाई ऐसे काय को बोल रहे हो आप? तो इसका मतलब सब कुछ परिवर्तनशील है, रहने वाला नहीं है, एक सा रहने वाला नहीं है। थोड़ा सुन लो आप, सुनने से विवेक जागृत होता है। श्रवण मनन निदिध्यासन ऐसे बोला है, स्टेप्स हैं ज्ञान के लिए, सुनना बहुत जरूरी है। बहुत कुछ समझ में नहीं आता, चिंता मत करो, आप सुनो बस। मैं गुरु के पास जाता था, बार बार जाता था, एक एक हफ्ता रहकर आता था, साल में कितनी ही बार जाता था, सत्रह साल तक मैंने गुरु के चक्कर ही चक्कर काटे।
किसी के आप चक्कर काटो तो बेचारा कभी ना कभी पसीज ही जाता है, कभी ना कभी उसका दिल मोम हो ही जाता है, सॉफ्ट हो ही जाता है। भाई इतना चक्कर काट रहा है, क्या बात है भाई, क्या बात है, क्यों चक्कर काट रहे हो, क्या चाहिए तुमको? तो मैंने भी बहुत चक्कर काटे, तो चक्कर काट काट के गुरु ने मुझे फिर जो आदेश करा कि तुम अपने में स्थित हो, अब सत्संग करो, अपनी स्थिति बनाओ, उसके हिसाब से फिर केवल सत्संग में लग गए। मैं गुरु का बच्चा हूँ, भगवान का बच्चा हूँ, भगवान के चरणों की धूल हूँ, गुरु का बच्चा हूँ और बच्चा ही बना रहना चाहता हूँ, क्योंकि बच्चा बच जाता है और बड़े लोग फंस जाते हैं। किसमें? जिम्मेदारियों में, परेशानियों में, दिक्कतों में, बुढ़ापे में। बच्चा कभी बूढ़ा नहीं होता, बच्चा तो बच्चा ही होता है। बच्चा कभी मतलब बच्चा, बच्चा को बूढ़ा कैसे कह देंगे आप? बच्चा तो बच्चा है ना। बच्चे के ऊपर जिम्मेदारी नहीं, माँ बाप के ऊपर जिम्मेदारी है। तो मेरे ऊपर चिंता, मेरी चिंता हरि करे, मुझे ना चिंता कोई। भगवान है ना चिंता करने वाले, वो चिंता करें। सो साहिब चिंता करे जिस उपाया जग, जिन्होंने संसार बनाया वो चिंता करें। हम मम चिंते क्या होए, मेरी चिंता हरि करे, मम चिंते क्या होए, मेरी चिंता भगवान करे। मेरी चिंता करने से होता क्या है, होता क्या है, करो चिंता। जो चिंता करते हैं उनसे प्रश्न है, आपकी चिंता करने से कुछ हो जाता है क्या? नहीं होता ना। पर लेकिन वो प्रश्न करेंगे तुरंत, लेकिन तो फिर करो चिंता, कोई बात नहीं, आपको अच्छा लगता है तो करो चिंता। नहीं अच्छा तो नहीं लगता है लेकिन, अच्छा अच्छा भी नहीं लगता है लेकिन, हर बात में लेकिन, क्योंकि किंतु परंतु, ऐसा है जी वैसा है जी। भगवान में मन लगाओ जी, लगता नहीं कोई बात नहीं, आप चिंता मत करो। सत्संग में आओ, सत्संग बैठो, पूरा सत्संग शुरू से आखिर तक पूरा सत्संग आराम से सुना करो, बैठकर रिलैक्स होके बैठो, टेंशन मत लेना। सत्संग में बैठे हो रिलैक्स होके बैठो। अब कमर को लटका मत देना, बिल्कुल सीधे बैठना, सीधे बैठकर रिलैक्स हो जाओ। कमर सीधी, सब खड़े हो तो सीधे खड़े होना चाहिए। कुछ लोग झुककर खड़े होते हैं, झुककर नहीं, सीधे खड़े हो। स्पाइन, हमारी स्पाइनल कॉर्ड सीधी रहनी चाहिए। हम लोग को, मैं भी उन्हीं में शामिल हूँ, कमर झुका लेते हैं अक्सर ही, कमर झुकाना नहीं चाहिए, सीधी रखनी चाहिए। कभी-कभी मैं भी गड़बड़ी कर जाता हूँ, तो मैं भी सीखता हूँ इस बात को कि नहीं, कोशिश करो सीधे रहो। अच्छा, सीधे रहकर सांस भर के आती है, आप देखो जरा, सीधे बैठो फिर सांस खींचो, फेफड़ों में ज़्यादा भरी ना। अच्छा, अब झुक के सांस भरो, जरा सा पेट फूला, बस खत्म, छोटी सी सांस रह गई। देखा आपने? करके देखो, झुक के बैठो, सांस लो, गहरी सांस लो, पेट फूला ना, रह गई फुस। अच्छा थोड़ी, नहीं नहीं, आई आई आई, आपको आई, मुझे नहीं आई, आई आई, थोड़ी आई, थोड़ी आई। अच्छा अब सीधे बैठ जाओ। अब देखो चेस्ट भरा, सीना भरा, पूरा भरो। ए माता जी सो क्यों रही हो? सो नहीं, सीधे बैठो, सीधे बैठो, जरा सीधा करो, सर को सीधा करो, सीधा बैठकर सांस भरिए, सांस अंदर। आए ना रही, आए नहीं रही तो अरे कोशिश तो कीजिए भाई। ऐसे हो जाता है क्या काम दुनिया बिना कोई सब्जी बना लेते हो बिना कोशिश के? क्या काटते नहीं हो उसको, साबुत छोंक देते हो क्या? मसाला वसाला नहीं डालते, घी नहीं डालते, गैस पर नहीं चढ़ाते, ऐसी बन जाती है क्या? सीधे बैठो, हाँ, भर के सांस आती है, ऐसे लो। चलो, तो नित्य अनित्य वस्तु विवेक यह है। दूसरा, लौकिक और पारलौकिक सुख भोग में वैराग्य होना। इस संसार के और मर कर के स्वर्ग लोक के सुखों को भोगने का भाव बहुत कुछ लोगों में होता है, ये आप, आपको नहीं है, आपको पता नहीं है। कुछ लोग इसलिए अच्छे कर्म करते हैं क्योंकि स्वर्ग मिलेगा और स्वर्ग के सुख भोगने को मिलेंगे, ऐसा बोलते हैं। वहाँ कभी पसीना नहीं आता, वहाँ सांस लेने की ज़रूरत नहीं होती, वहाँ आप बस स्वस्थ रहते हो, शरीर स्वस्थ रहता है, दिव्य भोग मिलते हैं आपको, खाना पीना सब चीज़ें मिलती हैं आपको, और बड़ा मजा मस्ती है। स्वर्ग के बारे में ऐसा सुना जाता है। तो हम चलें स्वर्ग, लेकिन जिज्ञासु ये सब बातें उसके लिए बेकार होती हैं, उसको भगवान चाहिए। तो लौकिक और पारलौकिक सुख भोग में उसको वैराग्य होता है, मुझे नहीं चाहिए, मुझे भगवान चाहिए। तो पहला है विवेक, दूसरा है वैराग्य, तीसरा है षट संपत्ति, छह संपत्तियां जो जिज्ञासु के अंदर, साधक के अंदर होनी चाहिए। शम, मन का कंट्रोल, दम, इंद्रियों का कंट्रोल, इंद्रियां भागे नहीं विषयों में, कंट्रोल, उपरति, मन का उपराम होना, तितिक्षा, द्वंद्वी जोड़ों में सम रहना, श्रद्धा, जो शास्त्र में और गुरु के वचन सुने हैं उनको एज it is उठा लेना श्रद्धा होती है।
समाधान, सब संशयों का समाधान हो गया, छह संपत्तियां प्राप्त हो गईं। अब चौथा आता है स्टेज, मुमुक्षा, मोक्ष की इच्छा। बस अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, भगवान चाहिए। दुनिया में रहता है, खाता पीता है, सब काम करता है, सेवा करता है, पर अंदर में उसके मुमुक्षा होती है, ये सब तो ठीक है, शरीर का काम है, पर मुझे तो भगवान चाहिए। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई। दुनिया का सब काम मैं करता हूँ, सेवा करता हूँ, सब करता हूँ, घर का सब काम करता हूँ, पर मुझे भगवान चाहिए। अब यहाँ विवेचन करते हैं, ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या, ये जो निश्चय है यही नित्य अनित्य वस्तु विवेक कहलाता है। जो मैंने आपको पहले अपनी साधारण भाषा में बताया वो बोलचाल की भाषा के अर्थ थे, अब ये शास्त्रीय अर्थ हैं। नित्य अनित्य वस्तु विवेक क्या है? ब्रह्म सत्य है, जगत मिथ्या है, ऐसा जो निश्चय है ये नित्य अनित्य वस्तु विवेक है। वैराग्य क्या है? दर्शन और श्रवण आदि के द्वारा देह से लेकर ब्रह्मलोक पर्यंत संपूर्ण अनित्य भोग पदार्थों में जो घृणा बुद्धि है वही वैराग्य है। मैंने कहा सब कुछ भगवान का है, ऐसा मान लेना वैराग्य है। ये संतों के वचन हैं। शास्त्र में क्या लिखा है? दुनिया यहाँ से लेकर वहाँ तक, कहीं से लेकर कहीं तक जो आपको दिख रहा है और जो आपने सुना है, उन सभी भोगों में घृणा बुद्धि हो जाए, ये सब बेकार है, बकवास है, सब मरने वाला, छूटने वाला, जाने वाला, सब बेकार है, मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए, मुझे केवल ब्रह्म में स्थित होना है। ये शास्त्र का वाक्य है। हम गृहस्थियों के लिए थोड़ा कठिन पड़ेगा, हमारे लिए आसान कर दिया संतों ने, उनकी भाषा में आता है सब कुछ भगवान का है ऐसा मान लेना वैराग्य है। बस इतने हल्के में काम हो गया। हल्का मतलब हल्का नहीं है, बस सुनने में बड़ा हल्का है। अच्छा, घर भगवान का, मैं भी भगवान का, बच्चे भी भगवान के, सब कुछ भगवान का, हम तो सबकी सेवा करते हैं, सब मेरे अपने हैं, मैं भगवान, सब मेरे अपने हैं और हम सब भगवान के हैं। बड़ा ही तो बड़ा मज़ेदार हो गया, बड़ा आनंद आ गया, भगवान का मान के सब काम करो। हाँ, तो क्या है ना, संत जो है, संत बड़े दयालु होते हैं, वो कृपा करते हैं, वो करुणा का स्वभाव होता है। शुरू में बताया ना, गुरु दयालु होते हैं, परम दयालु, बड़ा भारी उनके अंदर प्रेम होता है। तो वो देखते हैं कि इसको वैराग नहीं आएगा, इसको घृणा बुद्धि तो होगी नहीं, ये रचा पचा है संसार में, तो एक काम करो, इसके माइंड को थोड़ा सा डाइवर्ट कर दो, इसके मन में ये बिठा दो कि संसार भगवान का है, तुम्हारा नहीं है।
यहाँ कुछ भी तुम्हारा नहीं है, कुछ साथ नहीं जाएगा, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाओगे, ये सब कुछ भगवान का है। ये बोलचाल की भाषा उसने सुन रखी है लोगों से। जब कोई मर गया, शरीर मिट्टी है, जो था इसमें वो निकल गया, कहीं और जन्म ले लिया होगा, अरे भैया चलो कोई साथ आया नहीं, कोई साथ जाता नहीं, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाना है, चलो भैया उठाओ मिट्टी, चलो जी राम नाम सत्य करके ले गए और फूंका है शरीर को। ये हमने देखा कहीं ना कहीं, पिक्चरों में तो देखा, अपने घर में देखा होगा। मैंने तो पांच लोगों को, छह लोगों को जाते हुए देखा। शादी हुई, उसके बाद कुछ साल बाद मेरे ससुर साहब नहीं रहे, फिर मेरे एक साले साहब हैं वो नहीं रहे, इस तरह करके। और फिर घर में अपने दादी दादा, बड़े भाई, फिर उनसे छोटे बीच वाले भाई, सबको जाते हुए देखा है। सबका शरीर छूटने वाला, ये मैंने खूब अनुभव किया, जाने वाला। और कोई ज़्यादा एज में भी नहीं, मेरे फादर 57 इयर्स की एज में, मेरे भाई 58 इयर्स की एज में, बड़ी जल्दी जल्दी सब सिमट गया। मेरे सबसे बड़े भाई 22 साल की एज में, 22 इयर्स, 22 साल की एज में। तो ये सब मैंने घर में देखा, अपने वैराग्य आया, सच में संसार में कुछ रहने वाला नहीं। भगवान से स्वतः प्रेम हो गया, एक भगवान ही अपने हैं। अकेला रह गया था मैं, मैं और मेरी माँ बस दो जने रह गए थे, सब साथ छोड़ गए थे, कुछ नहीं। बड़ा घर था, बड़ा भरा भरा पूरा घर था, बहुत सारे लोग थे, धीरे धीरे खाली हो गया, मैं और मेरी माँ बस दो जने रह गए। तो दुनिया को जब आप पास से देखते हैं तो समझ में आता है कि यहाँ क्या है, दुनिया क्या है, यहाँ क्या रहने वाला है, क्या सत्य है। तो ये बात इन्होंने कही, ब्रह्म सत्य है, जगत मिथ्या है, नाशवान है, खत्म होने वाला है, कुछ नहीं रहने वाला है। ऐसा जो निश्चय है ये नित्यानित्य वस्तु विवेक कहलाता है। दर्शन और श्रवण आदि के द्वारा देह से लेकर ब्रह्मलोक पर्यंत संपूर्ण अनित्य भोग पदार्थों में जो घृणा बुद्धि है वो वैराग्य है। बारंबार दोष दृष्टि करने से विषय समूह से विरक्त होकर चित्त का अपने लक्ष्य में स्थिर हो जाना शम है। मन का निग्रह, बार बार दुनिया देखकर वैराग्य जब आता है, अरे भैया यहाँ कौन किसका है, क्या है ये देखो हमने इतना किया इनके लिए और इन्होंने एक शुक्रिया थैंक्स तक नहीं बोला, शुक्राना तक नहीं बोला, या चलो बोला पर मज़ा नहीं आया, इतना करने के बाद भी मज़ा नहीं आया, क्योंकि ये सब लोग तो खाए पिए खिसके, मतलब कि यार खिसके उसी टाइप के हैं।
आराम बड़ी चीज़ है, मुँह ढक के सोइए, किस किस को याद कीजिए, किस किस को रोइए, बताओ हम तो कितनी दूर से आए इनके यहाँ, इतना सारा इनको दिया, गिफ्ट्स दी, सब तरह से सहायता की, सब तरह से किया, और ये तो लेके इन्होंने घर में रख लिया सब। अच्छा जी, अच्छा जी, अच्छा जी, राधे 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 राधे। बड़ा मन खराब हो गया हमारा तो। दुनिया में कौन किसका है भैया? तो मन हटता है संसार से, जब संसार को देखता है तो मन हटता है संसार से। कुछ लोग बताते हैं हम बुज़ुर्ग हो गए हैं, हमारे बच्चे जो हैं दूर हैं, कोई आता नहीं पास, टेलीफोन कर लेते हैं बस। बड़ा वैराग्य आता है बच्चों से भी, कौन हमारा है, बुढ़ापे में कौन सहारा है हमारा। ऐसे बहुत सारे परिवार आपने देखे होंगे। तो सब तरफ से मन का हट जाना शम है। कर्मेंद्रिय और ज्ञानेंद्रिय दोनों को उनके विषयों से खींचकर अपने अपने गोलकों में स्थित करना दम है। मन का कंट्रोल कर लेना शम है, इंद्रियों का कंट्रोल कर लेना दम है। दस इंद्रियां होती हैं हमारी, वो कंट्रोल में आ जाएं, गोलकों में, मतलब वापस आंख आंख में रहे, निकल के किसी के पीछे न चली जाए, टीवी में न घुस जाए आंख, मोबाइल में न घुस जाए आंख, आंख आंख में रहे, इसको कह रहे हैं अपने गोलकों में स्थित रहना। तुम देखो, देखो बालो तको मत, ये ये मतलब हुआ। देखो पर चिपक मत जाओ किसी से, किसी रूप के पीछे पागल मत हो जाओ। टीवी में जो दिख रहा है वो क्या है सब, टीवी बंद करो, ये दम है। वृत्ति का बाह्य विषयों का आश्रय न लेना यही उपरति है। उपरामता क्या है कि हमारी वृत्तियां बाहर के विषयों में दौड़े नहीं। चिंता और शोक से रहित होकर बिना कोई प्रतिकार किए सब प्रकार के कष्टों को सहन कर जाना तितिक्षा है। दुंदी जोड़ों को सहन करना तितिक्षा है। उसमें चिंता और शोक रहित होकर बिना कोई प्रतिकार किए, नो रिवोल्ट, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, वो तो जो हो रहा है वो हो रहा है, क्या कर सकते हैं। बदल सकते हो तो बदल लो, नहीं बदल सकते तो सहन करो। तितिक्षा, सहन करना तितिक्षा है। शास्त्र और गुरु वाक्यों में सत्यत्व बुद्धि करना, इसको सज्जनों ने श्रद्धा कहा है, जिससे कि वस्तु की प्राप्ति होती है। हमारे शास्त्रों में जो कहा गया है वो और जो गुरु बताते हैं वो सत्य है, उसको हमें धारण करना है, समझना है, उस बात पर धीरे धीरे चलने की कोशिश करनी है। इसको श्रद्धा कहते हैं।
अपनी बुद्धि को सब प्रकार से शुद्ध ब्रह्म में स्थित रखना, इसको समाधान कहते हैं। समाधान है, सब संशयों का समाधान हो गया। अब मेरी बुद्धि, मेरा भाव, मैं स्वयं ब्रह्म में स्थित हूँ। अर्थात हिंदी में अगर बोलें साधारण भाषा में तो मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं, मैं भगवान का बेटा हूँ, बच्चा हूँ, भगवान भगवान का हूँ। जैसे आप जो संबंध बनाना चाहें, मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं, ये आपका समाधान हो गया। अब आती है चौथे स्टेज, मुमुक्षा। अहंकार से लेकर देह पर्यंत जितने अज्ञान कल्पित बंधन हैं, मैं शरीर हूँ, ये अज्ञान कल्पित एक भाव है। हम तो आत्मा हैं, एक दिन शरीर में आए और एक दिन शरीर से निकल जाएंगे। तो अज्ञान कल्पित बंधन है, बंधन बना लिया, मैं शरीर हूँ, मैं शरीर हूँ ही नहीं, ये तो मरने वाला एक दिन, मैं रहने वाला हमेशा। फना और बका, फना क्या है? शरीर, बका क्या है? आत्मा। दो हैं, जड़ और चेतन। जड़ कौन? शरीर। चेतन कौन? आत्मा। नित्य अनित्य, नित्य क्या है? आत्मा। अनित्य क्या है? शरीर। तो इन बंधनों से छूटने की जो इच्छा है, इन बंधनों से जो नकली बंधन बन गए हैं, मैं शरीर हूँ, मैं हूँ, अहंकार, ये मैं, मैंपन, अहंकार, अहंकार और शरीर भाव से छूटने का नाम, छूटने की इच्छा का नाम मुमुक्षा है। मोक्ष की इच्छा, जीते जी मुक्ति, जीते जी मुक्त हो जाना। मैं शरीर नहीं, मेरा कोई बंधन नहीं, मैं किसी विषय में फंसा हुआ नहीं, मैं किसी विकार में फंसा हुआ नहीं, मेरा मन सीधा भगवान में लगा हुआ है, मैं स्वयं भगवान में लगा हुआ हूँ, मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं। ये बात। अब आप मुक्त हैं हर समय, कोई बंधन नहीं। गुरु भगवान के शुक्राने हैं। हमारे गुरु निराकार रूप से सब जगह हैं। भगवान और गुरु में अंतर नहीं होता, निराकार रूप से एक होते हैं। वंदे कृष्णम जगत गुरुम, भगवान को ही गुरु कहा गया है। भगवान ही हम सबके गुरु हैं। और जो शरीर हमको गुरु रूप में मिलता है वो भगवान का ही एक रूप है, जिनसे हमको ज्ञान मिलता है, समझ मिलती है। तो गुरु को शरीर नहीं मानना चाहिए, बस उनकी आकृति है जिनसे हमें ज्ञान मिलता है, भगवान का ही रूप है बस। ऐसे निश्चय करके गुरु भगवान के शुक्राने हैं जो हमको सही समझ देते हैं।